नमस्कार, INBCN news में आपका स्वागत है। जिले में corona संक्रमण के बढ़ते प्रादुर्भाव के चलते मरीजों की संख्या में जारी बढ़ोतरी के मद्देनजर जिला प्रशासन के आदेश पर आगामी त्योहारों के सार्वजनिक आयोजनों पर रोक लगा दी गई है, जिसका खामियाजा जिले की अन्य तहसीलों के साथ ही दिग्रस शहर को भी भुगतना पड़ रहा है। यहाँ हर साल बैलपोला के दूसरे दिन भवानी माता मंदिर परिसर में एक दिवसीय यात्रा का आयोजन बरसों से होता आ रहा था, लेकिन इस साल corona संक्रमण के कथित कारणों के चलते यात्रा को रद्द किया गया है। मालूम हो कि यात्रा में गुब्बारों, नमकीन मूंगफली, मकई भुट्टे, नाश्ते के ठेले, खिलौने आदि की दुकानें सजी धजी रहती थी, लेकिन इस साल उपरोक्त चीजों की बिक्री करने वाले सभी छोटे व्यापारियों को यात्रा में होने वाली कमाई से महरूम रहना पड़ा है। ऐसे में शहर के चंद छोटे विक्रेता भवानी माता मंदिर की ओर जाने वाले रास्ते से सटे आर्नी नाका स्थित पुल पर गुब्बारों, खिलौनों आदि सहित मूंगफली और भुट्टे बेचते नजर आए। एक तरफ यात्रा के रद्द होने से आज के दिन दिखाई देने वाली रास्तों की रौनक कहीं गुम थी, वहीं दूसरी तरफ एक निजी अस्पताल से फिर एक नर्स की corona पॉजिटिव रिपोर्ट की खबर सामने आई है। इसके साथ ही लाख रायजी गांव के दो लोग पॉजिटिव से नीगेटिव में तब्दील होने की जानकारी भी प्राप्त हुई है। ऐसे में बुधवार शाम खबर लिखने तक कुल एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या 54 पर पहुंच गई है। कुल मिलाकर देखा जाए तो corona संक्रमण का बढ़ता प्रादुर्भाव का असर राष्ट्रीय त्योहारों और धार्मिक आयोजनों के साथ ही नागरिकों के स्वास्थ्य को भी प्रभावित कर रहा है। ऐसे में जनता के पास खुद के स्वास्थ्य का ध्यान रखने और सुरक्षित रहने के अलावा कोई चारा नहीं बचा है। INBCN news के लिए जुबैर खान की रिपोर्ट।